नमस्कार दोस्तों, मैं vikas mangal यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज आपको एक दिव्य वृक्ष अवगत कराने जा रहा हूँ। ये आप देख रहे हैं आपके सामने ये वृक्ष है। प्राय बहुत से वेद जानते भी हैं, बहुत से मेरे भाई जानते भी हैं, मगर फिर भी एक बार आपको मैं इसके गुणों से अवगत कराता हूँ जितना मुझे ज्ञान है। तो आइए हम जानते हैं, इस वृक्ष का नाम है अरनी। सर्वप्रथम तो आप इसके फूलों को देखिए, इसके फूल किस प्रकार के आते हैं और इसके परागकण किस प्रकार के होते हैं। एक बार आप गौर से इसको देखिए, ये देखिए आप इसके फूल को, इसमें ये परागकण आता है, ऐसे इसमें पुंकेसर आती है, सफ़ेद पुष्प आता है इसका। इसके पत्तों को देखिए गौर से, इसके पत्ते किस प्रकार होते हैं, ताकि आप लोगों को वृक्ष को समझने में तकलीफ ना आए। ये मैं आपको इसीलिए दिखाता हूँ। ये करीब अरणी के Ayurveda में कई गुण हैं और अध्यात्म में भी इसके कई गुण हैं। अध्यात्म में इसको अग्निमंथ अरणी कहा गया है, क्योंकि इस अरणी और अग्निमंथ के माध्यम से एक मथनी बनाई जाती थी, जिससे ऋषि मुनि यज्ञ और हवन करने के लिए अग्नि को प्रकट किया करते थे। इसीलिए इस वृक्ष का नाम पड़ा अग्निमंथ। तो एक ऐसा यंत्र बनाया जाता था इससे कि इसके घर्षण द्वारा अग्नि उत्पन्न होती है। आज मार्केट में इससे द्वारा, इसके द्वारा बनी गई अग्नि मथनी मिलती है, उसको अग्निमंथ बोलते हैं। दोस्तों, अध्यात्म में इसका ये उपयोग रहा। अब आइए Ayurveda में इसका क्या उपयोग किया जाता है ये मैं आपको बताता हूँ। Ayurveda के अंदर अतिसार, गठिया, कब्ज, त्रिदोष, हृदय संबंधी आदि सभी दोषों में इसका बड़ा उत्तम उपयोग है। यदि किसी को हृदय संबंधी रोग है तो इसके पत्तों को लीजिए, पांच पत्ते आप लीजिए, पांच पत्तों को एक गिलास पानी में उबालिए। एक गिलास पानी जब उबल जाए, उबल करके वो पानी एक कप रह जाए तो उस एक कप पानी को आप ठंडा होने पर पिएं। जब ठंडा होने पर पिएंगे तो इस प्रकार आप एक, उस पानी को इक्कीस दिन तक डेली उबालिए, डेली पीजिए। मैं इक्कीस दिन या इकतालीस दिन इसलिए बताता हूँ मेरे वीडियो में बार बार, क्योंकि Ayurveda के अंदर विधान है इकतालीस डेज़ का, इक्कीस डेज़ का, उसके माध्यम से आप स्वस्थ हो पाएँ। ऐसे यदि किसी को piles की प्रॉब्लम है तो इसके पत्तों को उबालिए, इसके पत्तों को उबाल के पीजिए तो piles संबंधी तकलीफ दूर होगी। यदि किसी के सिर में दर्द रहता हो, मस्तिष्क संबंधी तकलीफ हो, तो इसके पत्तों को सुखा करके पाउडर बनाइए। पाउडर बना करके एक चम्मच शहद के साथ चाटिए, ऊपर से गाय का ताज़ा दूध पीजिए, आपके जो मस्तिष्क संबंधी तकलीफ है वो भी दूर होगी। दोस्तों, यदि किसी को गठिया बाई है तो इसके पत्तों को उबालिए, पीजिए। घुटने संबंधी जो दर्द आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है, उसमें क्या सिस्टम देखा मैंने, इसके पत्तों को हमने सरसों के तेल में डाल दिया, पाव भर पत्तों को एक लीटर सरसों के तेल में डाल दिया। जब पत्ते जल गए और तेल तेल बाकी रह गया तो ठंडा होने पर हमने तेल को निकाल कर छान लिया और घुटने पर उसकी मालिश करवाई तो घुटने के दर्द में ये काफ़ी हद तक लाभदायक हमको लगा।
अग्निमंथ से शरीर के अंदर के कई प्रकार के टॉक्सिन्स भी निकाले जाते हैं, क्योंकि ये त्रिदोष नाशक है। तो वात, पित्त, कफ को एक कंट्रोल में रखता है, बड़ा ही दिव्य वृक्ष है। क्योंकि स्वयं जब अग्नि से उत्पन्न होती है तो इसमें अग्नि की कितनी मात्रा है, ये आप स्वयं विचार करें घर्षण से। अब आइए मैं आपको एक ऐसे रोग के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ जिस रोग से हमारी माता बहनें आजकल ज़्यादा तकलीफ़ में रहती हैं और शर्म के मारे कह नहीं पाती। मैं शब्दों की मर्यादा रखते हुए आपको एक इलाज बता रहा हूँ। ये वो रोग है जिसमें माता बहनों का फूल यानी गुप्तांग बाहर आ जाता है, या हम Ayurveda की भाषा में कहते हैं कि योनि का बाहर आ जाना बड़ा ही कष्टदायी रोग है। ऑपरेशन कराने के बाद भी सक्सेसफुल नहीं होता। तो उसमें आप क्या करें, अरनी के चार लीटर पत्तों का रस निकालें। रस निकाल करके एक लोहे की कढ़ाई में उसको डालें और मध्यम आंच पर पकाएं। पकते पकते जब वो आंवले के रूप में, यानी वो काला कलर का एक चिपचिपा सा आटा जैसा पदार्थ बन जाएगा, उस पदार्थ को ठंडा होने पर आप उसकी बोर के बराबर गोली बना लें, पेमली बोर, यानी छोटा जो बोर आता है, झड़ सॉरी झड़ बेर। एक गोली सुबह और एक गोली शाम को भूखे पेट लें आप। आप देखेंगे 21 दिन के प्रयोग से आपके जो गुप्तांग का बाहर आना है, योनि का बाहर आना है, ये हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। हमने कई रोगियों को दिया, भगवान की दया से सब स्वस्थ हैं। मित्रों, जितनी जानकारी मेरे को रहती है शास्त्रों के माध्यम से, क्योंकि मैं मन से तो कोई चीज़ लगाता नहीं हूँ, मैं शास्त्रों पर विश्वास रखता हूँ, तो वो ज्ञान मैं आपको उपलब्ध करवाता हूँ। यदि कोई गलती हो जाती हो या कोई बात मैं भूल जाता हूँ तो मेरे मित्र आप मेरा सहयोग कर सकते हैं। आप सब मेरे मित्र हैं। नमस्कार, धन्यवाद। ये एक बार फिर आप देख लीजिए, ये अरणी का पुष्प है, आपको देखने में सुविधा रहेगी। नमस्कार, धन्यवाद।